चत्तिस गड़ के चुनाविद अंगल में इस बर कॉंग्रेस और बीजेपी में काटे का मुकाबला देखा जा रहा है कॉंग्रेस अपने 15 साल के सूखे को खत्म करने की जुगत में हैं वहीं बीजेपी जीत का चौका लगाने के लिए जोर लगा रही है बीजेपी के पक्ष में समर्थन जुटाने के लिए आज पीएम मोधी भी 36 गड़ पहुचे आज उन्होंने जगदलपुर में जनसभा को संबोधित कर रमन सरकार के काम का बखान किया साथी कॉंग्रेस पर हमला बोलने से भी नहीं चुके 12 नवंबर को 36 गड़ में पहले चरण में 18 सीटों के लिए मदान होना है पहले चरण में बस्तर की 12 और राजनत गाउं की 6 सीटों पर मदान होना है मदान से पहले 36 गड़ पूरी तरह से चुनावे रंग में रंग चुका है सूबे में नेता एक दूसरे के खिलाफ जम कर दहाड रहे हैं जहां कॉंग्रेस की तरफ से आजराहूल गांधी ने बीजेपी के खिलाफं कार भरी तवहीं पी एम मोदी भी मैदान में उतर कर कॉंग्रेस को ललकारते नज़र आए राज्य में पंदरा सालों से बीजेपी की सरकार है लेकिन फिर भी पी एम मोदी ने कॉंग्रेस के शुरुआती तीन साल के कारेकाल को याद कर उस पर हमला बोला जगदलपुर में रैली को समोधित करते वे पी एम मोदी ने कहा कि शुरुआत में ही 36 गड़ गलत हातों में चला गया था पहले की सरकारे मेरे तेरे के खेल में उलजी रही लेकिन हमारा मकसद सबका साथ सबका विकास है पियम मोदी अक्सर बीजेपी और कॉंग्रेस की तुल्ला करते आए हैं आज भी उन्होंने बीजेपी का बखान करने के साथ साथ कॉंग्रेस की नाकामिया लोगों के सामने रखी उन्होंने कहा कि 2003 के बाद से बीजेपी ने इस्तिती सुधारले की कोशिश की है जब से राज्ये में रमन सरकार बनी है तब से विकास हो रहा है शिक्षा और रोजगार देने में रमन सरकार का बड़ा हाथ है प्रधानमंत्री मोधी ने राजबबर के नकसलियों को क्रांतिकारी बताने वाले बयान पर निशाना साथ तेवे कहा नकसलियों ने एक पत्रकार को मार दिया वो तो सिर्फ यहां अपना काम करने आया था लेकिन कॉंग्रेस पार्टी इन नकसलियों को क्रांतिकारी कहती है नरिन मोधी आज हर मुद्दे पर कॉंग्रेस को घेरते नजर आए अब देखना होगा कि जन्ता उनकी बात पर विश्वास कर बीजेपी को चौती बार सत्ता की कमान सौपती है या नहीं डीबी लाइव की रिपोर्ट हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूटूब पर टाइप करें डीबी लाइव सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुशती रहें देखते रहें डीबी लाइव क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार